नमस्ते दोस्तों दोस्तों आज हम बड़े आसानी से बड़े प्यार से पढ़ने वाले हैं यूनिट थ्री ब्लॉक वन का the age of Chaucer. Detail में जाएँगे, ठीक है। जब कभी मैंने पढ़ाए थे तो ये मेरे ही नोट्स बने हुए हैं, मैंने थोड़ा सा बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट पहली चीज़ है जो मैं आपको बता चुका हूँ, ये अब आपको सुननी नहीं है, कॉपी में लिखनी है और रटनी है कि 1340 या 1343 के आसपास इनमें ही चौसर का जन्म हुआ है। सब लोग बुक में इंटरनेट पे मिलता है तेरह सौ चालीस, थर्टीन फोर ज़ीरो, और यहाँ हमारे इसमें इसकी हमारी IGNOU के अंदर लिखा है तेरह सौ तैंतालीस, ठीक है। ये मैं दिखा दूंगा। जो डेथ हुई है उनकी साठ साल के आसपास वो जी हैं, तो चौदह सौ में इनकी डेथ हो गई है। इसके मरने के सौ साल तक कुछ भी खास लिखा नहीं है, इसलिए जो चौदह सौ से लेकर और पंद्रह सौ के पीरियड को बोलते हैं डार्क एज ऑफ लिटरेचर, ठीक है। आगे चलते हैं। तो जो एज ऑफ चौसर है, जिसमें चौसर का जन्म हुआ, उस वक्त सीमांतवाद बहुत ज्यादा था। सीमांतवाद जो जर्मनी में ज्यादातर, मतलब एक जर्मन वर्ड है ये, ठीक है, इसको बोलते हैं फेडरलिज्म जो उस वक्त था। तो फीड का मतलब होता है, देखो फेडरलिज्म, देखो यहाँ देखिए, आप यहाँ देखिए, फेडरलिज्म जागीरदारी प्रथा, मतलब जमींदारी, जिसकी जमीन है वही करेगा, दूसरे के कुछ कोई जमीन खरीद नहीं पाता। तो वहां से बताया कि एक वर्ड है फ्यूड, भूमि का टुकड़ा, ठीक है, जो भूमि का टुकड़े जमींदार लोग होते हैं इसे बोलते हैं फेडरलिज्म। तो जो चौसर का टाइम था उसे बोलते हैं मिडिल एज, जो पूरा का पूरा टाइम था। पर ये जो पूरे टाइम में चौसर ही रहे ऐसा नहीं है, लास्ट में जो लेट मिडिल जो एज है वो चौसर के नाम है। उसके बाद तो हम धीरे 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 एलिजाबेथन एज में चले गए, चीज़ें फिर बेहतर होती ही चली गई। तो यहाँ से शुरू करते हैं ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव तो आपको बता ही दिया भाई, चौसर के बारे में पढ़ेंगे। It was outstanding English poet of the late middle age. तो लेट मिडिल एज ये आपको रटना है, जब भी आप लिखोगे late middle age poet writer, ये आपको लगाना ही लगाना, लिखना ही है अपनी कॉपी में, ये अपने अपनी हैंड राइटिंग में ये बना लो, लेट मिडिल एज। चौसर क्या था? लेट मिडिल एज, ठीक है। Since literature and society are closely related, this background will help you understand Chaucer's poetry. क्योंकि लिटरेचर और सोसाइटी क्लोजली रिलेटिव होती है, रिलेटेड होती है, इसलिए जब आप चौसर की पोएट्री पढ़ेंगे तो उनको आपको समझने में आसानी होगी। यही हम करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों को बोर लगता है, लेकिन जब पेपर में लिखने के लिए आएगा तो पता चल जाएगी चालीस नंबर और अस्सी नंबर लाने के बीच का डिफरेंस क्या होता है, नब्बे क्यों आ रहे हैं, टॉपर्स में क्या खास बात होती है, ठीक है। तो देख लीजिए, आपको ये चीज़ आती नहीं आती, अगर नहीं आती तो आना चाहिए। तो जो नॉर्मन कॉन जो कॉन्केस्ट था, युद्ध था ए वन जीरो सिक्स सिक्स में, ठीक है, एक हज़ार छियासठ में, और हम बात कहाँ कर रहे हैं, तेरह सौ की, ठीक है। तो उसके बाद चीज़ें थोड़ी बदली, उसने लिखा है the Norman conquest in one zero six six had brought in French words literary conventions and artist states. मतलब उसके बाद थोड़ा सा लिटरेचर के ऊपर थोड़ा सा चीज़ें हुई। ये हमारे लिखने की चीज़ नहीं है, सिर्फ समझने की चीज़ है, इंटरेस्ट बनाने की चीज़ है। Historical event in fourteen century, fourteen मतलब चौदह सौ वाली, Undetermined the older chivalric aristocratic culture. देखो शिवॉलरिक मतलब वीरता वाले, लड़ाकू, और एरिस्टोक्रेटिक कल्चर मतलब जो एरिस्टोक्रेटिक जो थोड़ा से नोबल लोग होते हैं, थोड़े से अमीर लोग होते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसकी जो चीजें हैं उसके बारे में थोड़ा सा अनडिटरमाइंड वाली बात कर रही है। The growth of trade, business की growth and commerce led to growth of London. Business बढ़ रहा है, ठीक है, ट्रेड बढ़ रहा है। ये आपको मजा बहुत आएगा, थोड़ी वीडियो लंबी होगी लेकिन है बहुत अच्छी चीज़। अगर वीडियो देख लोगे फिर चौसर को फिर कभी पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप इग्नू की किताब से चौसर को पढ़ रहे हो। दुनिया भर में इग्नू की किताब में मैटर इतना जबरदस्त है, उसके बाद आप पढ़ रहे हो तो मुझे पूरी उम्मीद है आप बेहतर पढ़ोगे, ठीक है। इसमें इनफैक्ट जब मैं पढ़ता था तो कहीं मुझे इंग्लिश की हिंदी भी समझ में नहीं आती तो, तो मैं लिख लेता, तो ये आपकी और हेल्प करेगा, ठीक है। ओके दोस्तों, अब मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ, मैंने लाइव भी किया था, पता नहीं कंफ्यूजन हो गई थी, उसमें कमेंट ही नहीं आ रहे थे। तो अगर ये आपको ये तरीका पसंद आएगा तो अच्छी बात है, पर हाँ इसके तरीके को बनाने के लिए मैंने जो सेटिंग करी वो मेरे को बहुत टफ हुई, ठीक है। एनीवे, Historical Background मतलब जब चौसर जी लिख रहे हैं तो उनके पीछे की दुनिया क्या चल रही है, उनके पैदा होने के बाद से उनके पीछे क्या चल रहा है, तभी तो हमें समझ में आएगा। The poetry of Chaucer and his contemporaries is best understood in the context of the transition of European society from declining feudalism. मतलब ट्रांजिशन हो रहा है, बदलाव हो रहा है, और बदलाव हो रहा है किसमें, डिक्लाइन में, फेडरलिज्म का डिक्लाइन हो रहा है, मतलब फेडरलिज्म नीचे की तरफ जा रहा है, वो डाउन हो रहा है, सामंतवाद खत्म हो रहा है, लोगों ने अपनी आवाज उठानी शुरू कर दी है। आप आगे पढ़ेंगे, लोगों ने बोला बहुत हुआ, बहुत हुआ सम्मान, साडा हक ऐथे रख, मैं तुम्हारे कभी, हम हमेशा ही मैं नौकरी करता रहूँगा, मेरी अपनी कभी जमीन नहीं होगी, मेरे बच्चे क्या होंगे, भीख ही मांगते रहेंगे क्या, कुछ इस तरह की चीजें हुई थी। आगे बढ़ते हैं। Feudalism to an emerging money economic, economy characterized by the rise of middle classes. जो मिडिल क्लासेस हैं उनका थोड़ा सा अपग्रेड हुआ, वो बिजनेस की तरफ भी गए, खेती बाड़ी नहीं करेंगे, थोड़ा बदलाव करेंगे। आल्दो यद्यपि the English people still largely lived in small, business हो रहा है लेकिन फिर भी काम भी हो रहा है, ट्रेड हो रहा है, पर फिर भी वो स्मॉल, अ, जगह पे रह रहे थे, सेल्फ सफिशिएंट विलेजेस, अपना जो गाँव था उसी में रह रहे थे, छोटे छोटे घर थे। The very fact that Chaucer was an urban poet already suggest a change. दोबारा पढ़ लेते हैं। The very fact that, ये फैक्ट है that the Chaucer was an urban poet, वो एक अर्बन पोएट थे, <clears throat> ऑलरेडी सजेस्ट अ चेंज, वो खुद भी कह रहे थे कुछ चेंज होना चाहिए। इनफैक्ट मार्केट में चेंज की बात बहुत हो रही थी, तो उन्होंने भी बोला कि चेंज होना चाहिए, उन्होंने चेंज को एक्सेप्ट किया। आगे और पढ़ेंगे। Here we need to remember that, यहाँ पर हमें जानना बहुत जरूरी है और याद रखने वाली बात यह that unlike France, England had broken out of the feudal system rather early.
फ्रांस की तरह, अनलाइक फ्रांस, मतलब फ्रांस की तरह नहीं बल्कि इंग्लैंड में, ये थोड़ा सा इन्होंने जो इंग्लिश यूज़ करी है बहुत घुमा के बोली है, सिंपल शब्द में ये है कि इंग्लैंड में फेडरलिज्म फ्रांस के मुकाबले जल्दी ख़त्म हो गया या ख़त्म होने की तरफ चला गया या उस पर इसके ऊपर जल्दी बात हुई। और फ्रांस की तरह ये ऐसा नहीं है कि ये थोड़ा वक्त तक रुका, तो इंग्लैंड में थोड़ा जल्दी ये चीज़ें इन पर काम होने लगा, ठीक है। जब भी फ्रांस की बात आएगी, England France, England France, Scotland, ये सब घूमता रहेगा। आगे आप इसके बारे में और पढ़ेंगे कि ये नेबर कंट्रीज थी ना, और कल्चर भी सेम था, रिश्तेदार भी एक दूसरे के, जिनके ये राजा महाराजाओं के मोनार्की वगैरह के थे। अब आप राजाओं के चक्कर में कितना झगड़ा हुआ, कितने लोग मरे, आप अब आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अगर अच्छा लग रहा, मजा आ रहा तो लाइक कर दीजिए, जरूर बताइए कि ये वाला तरीका आपको पसंद आ रहा है तो इसको आप कंटिन्यू करेंगे। इसमें कंटेंट बहुत अच्छा मिल जाता है और लिखना क्या ये भी कंटेंट में पता लग जाता है। और जहाँ जहाँ मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ ये तो आपको लिखना ही लिखना, ये की पॉइंट्स हैं, बाकी चीज़ें मर्जी आपकी, ऐड करें ना करें, पर की पॉइंट्स के बिना तो आंसर आपका ज़बरदस्त बनेगा ही नहीं। इसके तरीके से मॉडल आंसर इसको मान लीजिए, ठीक है। तो इंग्लैंड फास्ट था इस चीज़ में। We could begin by taking a preliminary look at the growing importance and wealth of town because of trade. मैं इसको थोड़ा इनलार्ज कर दूं अगर आप कहें तो, ओके, और ठीक लगेगा आपको और बेहतर समझ में आएगा। ठीक लग रहा है? हाँ, थोड़ा आप समझ में आ रहा है ना, हम्म, ये अब ठीक है। थोड़ा सा बदल देते हैं इसको हल्का सा, हाँ वेरी गुड, ठीक है। We could begin by taking a preliminary look at the growing importance and wealth of town because of the trade and commerce. Because मतलब कॉमर्स और जो ट्रेड है, ठीक है, वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंस मतलब थोड़ा सा ग्रो कर रहा है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है, अच्छी बात है। Because of the lucrative wool trade, lucrative wool trade. अब देखा जाए तो इसके अंदर, इसमें lucrative wool trade, agricultural land was being converted at many places into pasture for rearing sheep. इसमें क्या हुआ कि जो चरवाहे होते हैं ना, शिप को चार मतलब घुमाते फिराते हैं, इसे बोलते हैं ना चरवाहे, उसकी जो एग्रीकल्चर लैंड फिर जो शिप को रखने वाले का, जो शिप के लिए ज़्यादा हो गया। रीज़न ये था कि शिप को मतलब भेड़ों को पालेंगे तो ऊनी कपड़े वगैरह बनेंगे, उनकी मतलब बिकने के वो उसकी डिमांड ज़्यादा है, तो ये शायद रीज़न रहा है। अभी आप आगे पढ़ेंगे।
This require fewer farm hand, मतलब भेड़ पालने में और उसकी ऊन वगैरह जो भी था उसकी निकालने में इतने ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है लोगों की जितनी फार्मिंग वगैरह में पड़ती है। जिसमें उन्होंने बोलता है was being converted fewer farm hand giving rise to a gradual exodus of labour from country. Exodus मतलब होता है बाहर निकलना, of labour from country to town. तो ये टाउन की तरफ जा रहे हैं ये, from farming to the craft guilds. अब ये फार्मिंग को छोड़ के थोड़ा क्राफ्ट गिल्ड की तरफ जा रहे थे जो उस समय समाज में हो रहा था, ठीक है, समझ में आ रहा है। Of course such processes of social transformation do not take place abruptly. अचानक से चीजें नहीं बदल रही हैं, धीरे धीरे बदलाव हो रहा है सोशल का, आपको पता ही है। In the reign of Henry eight, Henry eight के टाइम पर ये चीजें धीरे धीरे हो रही हैं। Thomas More continue to attack the enclosure system, that is the conversion of arable land into pasture, ठीक है, जो खेती बाड़ी की जो बेसिकली जो कृषि योग्य भूमि है वो पास्चर में कन्वर्ट हो रही थी। तो इसके अंदर इरेबल लैंड चेंज हो रही है किसमें, पास्चर में, ठीक है। क्यों? पास्चर का मतलब ये होता है जहाँ पर जो चरते हैं पशु वगैरह ना, और अब जो खे, खेत जो किसान मतलब खेती करते थे वो जो इरेबल लैंड वो होती है, इसको आप कुछ भी कर सकते हो, इरेबल लैंड याद भी ना हो कुछ और लिख देना, ठीक है। तो बदलाव आप देख रहे हो कितना बदलाव हो रहा है। बट एट लीस्ट थ्री, अब देखो ये चीज इसने खत्म कर दी, ठीक है। अब आपको पता लग गया यहाँ पर हेनरी फोर आ गया और एक चीज इन्होंने बदल दी। अब आगे देखते हैं, अब आगे देखिए एकदम ही राइटर ने क्या किया, एकदम कट मार के सीधा पॉइंट पर आ गया। But at least three historical event can be defined identified which accelerated change. The hundred years war, जो हिस्टोरिकल बहुत ज़्यादा इसकी इनके टाइम पे हुआ है, ब्लैक डेथ जो इनके टाइम पे हुआ है, पीजेंट रिवोल्ट जो इनके टाइम पे हुआ है, पीजेंट मतलब जो किसान का आंदोलन जो इनके टाइम पे हुआ है। तो आपको याद हो गया, रट्टा मार लो, लिखना ही लिखना है, hundred years war, black death and peasant revolt. कब हुआ, कैसे हुआ, ये बात अभी करेंगे, पर इसे फिलहाल याद कर लो, आगे चलते हैं, ठीक है। हम्म, हल्का सा, थोड़ा सा, हाँ अब ठीक है। In this sense of hundred years war between England and France, तो जो हंड्रेड ईयर्स जो वार हो रही है किसके बीच हो रही है, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। पड़ोसी है ना, हमेशा लड़ते रहते हैं एग्रीकल्चर के ऊपर, लैंड के ऊपर। अभी आप देखिएगा वार हुआ क्यों, सौ साल की जो लड़ाई है वो क्यों चली, अभी आपको सब मिल रहा है। और ये आप ही किताब है जो आप इग्नोर करके बैठते हो। बिगिनिंग इन 1337, तेरह सौ सैंतीस में बिगिनिंग हुई है। और हमारे चौसर कब जन्म हुआ, चौसर का जन्म हुआ 1340 में, कहीं कहीं 43 में, मतलब लड़ाई शुरू हो चुकी है और इनका जन्म हो रहा है। तो ये पर उस टाइम ये सब हो रहा है।
Is rooted in the feudal structure of European society. ये जो संरचना है ना इसके युद्ध की, ये कहीं ना कहीं ये कह रहा है रूटेड है feudal structure of European society. Feudal system वही हुआ, सामंतवाद की जो जड़ें हैं, सामंतवाद की जो बेस, इसका बेस ही सामंतवाद है, जो युद्ध सौ साल हुआ है। भाई सामंतवाद जमीन, इसके ऊपर युद्ध क्यों हो गया, आगे देखेंगे, कंसेप्ट तो क्लियर ही है आपके। The modern nation state comes into being in the transition from medieval to Renaissance Europe. अभी ध्यान से देखना, इसको समझना है, ये लाइन थोड़ी फंसाएगी लेकिन कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। द मॉडर्न नेशन स्टेट, जो मॉडर्न नेशन जो स्टेट है, comes into being in the transition from medieval to Renaissance Europe. बदलाव हो रहा है, जो मॉडर्न स्टेट है तो वो मिडाइवल से अब रेनासांस की तरफ जा रहे हैं। ये सिर्फ इन्होंने एक लाइन चिपकाई है जो तुम कहीं भी लगा सकते हो, ठीक है। अभी इस लड़ाई से कोई संबंध नहीं है, लेकिन ये जरूर है कि मिडाइवल से लोग रेनासांस के, इसको रेनासा मत पढ़ा करो, इसे पढ़ा करो रेनासांस, ताकि स्पेलिंग में दिक्कत ना हो। Before that through matrimonial alliances kings were feudal lords of land and property in foreign countries and often laid claim to their thrones. क्या होता था कि अगर किसी राजा को अपने देश से बाहर कोई जमीन चाहिए, अभी तो क्या कि अगर अलाउ हो रहा है खरीद सकते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ हो सकता था जब इसमें लिखा हुआ थ्रू मैट्रिमोनियल अलायंसेस, शादी की जब रिश्तेदारी हो जाए, किसी की बेटी हमारे यहाँ आ जाए, बेटा की शादी हो जाए, तो इस तरह से मतलब वहाँ पे ये जमीन ले लेते थे या उन पर राज करते थे। राज का भी अभी आपको पता चलेगा राज के पीछे रीजन क्या है। भाई जब आप हो इंग्लैंड के, क्यों फ्रांस पे राज करोगे? If you are from France तो why will you raise to the, तो यहाँ पर आप किसी दूसरी कंट्री में रेन कैसे करोगे, ठीक है। आ जाओ। तो इसने बोला है कि प्रॉपर्टी हुई country of the often laid claim to their thrones, ये कर देते हैं, ठीक है। लैंड उसमें मैट्रिमोनियल अलायंस वगैरह के इसमें ये क्लेम करते हैं, शादी कर लेंगे तो क्लेम करेंगे, क्यों करेंगे, कैसे करेंगे समझना। The basic cause of dispute between England and France was thus the England possessions on French soil. जो बेसिक जो डिस्प्यूट था उसका कारण ये था, जो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच सौ साल चला, the English possessions on French soil, English वाले कहते थे भी फ्रेंच सॉइल पे हमारा अधिकार है। अब आप सोचो है अंग्रेज, तो अब तुम फ्रेंच वालों पे क्यों अधिकार दिखा रहे हो, कोई ना कोई रीजन तो है, अभी आप आगे पढ़ेंगे। War with France and Scotland brought honour to the English monarchy. भाई उन्होंने फ्रांस से भी भिड़ गए और स्कॉटलैंड से भी, और उनका थोड़ा ऑनर की बात होगी, ठीक है, ये समझने की बात है। But drained the resources of the crown making the barons more powerful. पर इससे क्या हुआ, जो बैरन्स हैं, जो बैरन लोग होते हैं, बिजनेस वाले, बिजनेस क्लास, ठीक है, ये से युद्ध से ये बड़े पावरफुल हो गए, ठीक है। ये भी लाइन एक ऐड कर दी है जो आप कहीं भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। In the changing situation the baron often including the magnates and comparatively recent merchants.
princes. ये भी लाइन मैंने इसको मेन इंपॉर्टेंट नहीं माना, ठीक है, की पॉइंट्स नहीं है, आप कह सकते हो कि जो बिजनेस क्लास थे भी लोग अमीर हो रहे थे क्योंकि वो सब सामान प्रोवाइड वगैरह करा रहे थे, तो वो भैया अमीर तो होंगे ही, ठीक है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है की पॉइंट ये। After the deposition and murder of the weak and wilful king Edward second और Edward third decided to recover prestige through foreign campaign and for some time succeeded in catching the popular imagination. भाई मर्डर हो गया तो फिर उसके जो पीछे जो लोग हैं वो भाई थोड़ों को लेना चाहते हैं, अपनी इमेज सुधारना चाहते हैं, ठीक है, इसको अपने शब्दों में अपनी राइटिंग में कुछ भी लिख सकते हैं। Flanders the biggest customer for English wool, एक फ्लैंडर था जो कि कोई खास इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है, कस्टमर था ये इंग्लिश वूल का। Appeal for aid to Edward in their conflict with the king of France, उसने लोगों की मदद करी कि जो एडवर्ड है उसका जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है किंग ऑफ फ्रांस, उसकी मदद की जाए। Edward's alliance against France in the Netherland and the, तो इसमें एक सीन और भी क्या है कि जो युद्ध के पीछे रीजन ये था, जो एडवर्ड था ना, एडवर्ड की जो, अ, मम्मी थी इजाबेला, इसमें लिखा हुआ भी है, इसमें बड़ा आपको वो लग रहा होगा कि भाई युद्ध क्यों हुआ ये तो बता दो, तो इसको थोड़ा सा ब्रेक करके बताते हैं। Edward's claim to the French throne through the his mother Isabella challenging that of Philippi Philip का सिक्स, क्योंकि, ए, उनमें जब फिलिप सिक्स थे वो एक्सपायर हो गए और उनका कोई बच्चा बच्चा था नहीं, उनकी जो रिश्तेदार थी वो इजाबेला थी और ये भाई साहब एडवर्ड उनके बेटे थे, तो उन्होंने बोला कि वो जो थ्रोन है, वो जो राजगद्दी वो तो मेरी है ना, बट फ्रांस के लोगों ने सुनी नहीं इसकी, ऐसे बोला दूर के दूसरे लोग क्यों हमारे पर शासन करेंगे, तो इसलिए ये कॉन्फ्लिक्ट हो गया। फिर इसने अपनी नाक की बात ले ली, फिर झगड़ा शुरू हो गया। कुछ लोग इनके साथ आए एडवर्ड के साथ, कुछ लोगों ने उसके साथ फ्रांस के साथ आए। इस वजह से यूरोप के अंदर ये सौ साल तक तभी तो चल सकता, सौ का मतलब वो एक सौ चौदह के आसपास चला। दोबारा एक बार और देख लेते हैं इसको ताकि आपको और याद रहे। Flanders the biggest customer for English wool, जो कस्टमर था इंग्लिश वूल का, लेता था उनसे, बाद में बेचता हो कहीं बाहर में। Appeal for aid to Edward in their conflict with king of France, भाई उनका झगड़ा हो रहा है भाई सपोर्ट करो। Edward's alliance against France in the Netherland and the Rhineland Germany, भाई नीदरलैंड भी साथ हो गया उसके, किसके, अंग्रेजों के साथ, इंग्लैंड के साथ, और रेनलैंड जर्मनी भी हो गया। Matched with the counter alliance of Philippine संघ। इसमें चीज देखना, Netherland and the Rhine Germany were matched by the counter alliance of Philip sir, जो फिलिप थर्ड था उसके साथ इसका अलायंस हो गया, जो अपना रिलायंस था, the, the French monarch. The immediate protest of protracted hundred years war was Edward's claim. मतलब देखा क्या है कि the immediate pretext of protracted hundred year war was Edward's claim. मतलब कुल मिला के ये जो रीजन था उसके रीजन यही था कि जो एडवर्ड क्लेम कर रहा था कि भाई ये जमीन मेरी है क्योंकि उसकी मम्मी के जो रिश्तेदार हैं वो तो रहे नहीं, तो अब ये इसलिए थ्रोन जो है मेरा होना चाहिए, ठीक है। Isabella challenging that of Philippine six. It is ironic that the same Philip had been crowned in 1327 and Edward had done uh, homage to him for the Gascony in 1326. ये लाइन याद रहेगी नहीं, लेकिन सिंपल सी बात यह है कि भाई यही बड़ी विडम्बना है और ये बात है, अब ये लड़ाई कर रहे हैं और 1327 के अंदर इसी किसका फिलिप थर्ड का ये क्राउन होता है और होमेज मतलब ये तरीके से ये जो दूसरे झगड़ा कर रहे हैं ये उसी को रिस्पेक्ट देते हैं। वक्त की बात है, सब चीज़ें बदलती रहती हैं, ठीक है। और उसके बाद ये झगड़ा भी हो गया, तो ये कहीं ना कहीं ये था कि अभी तुम जब तो क्राउन में तुम सपोर्ट कर रहे थे, अब झगड़ा कर रहे हो, ठीक है। आगे चलते हैं। ये कुछ लाइन इसके अंदर ऐसी जो तुम्हें याद रहेंगी नहीं, इसको थोड़ा सा देख लेना, ठीक है, कि भाई ये तेरह सत्ताईस है, तेरह सौ उनतालीस है, झगड़ा हुआ, शुरुआत हुई है तेरह सौ सैंतीस के अंदर, तो हेल्प भाई फिलीपींस जो सेकंड है, जो फिलिप है, उसका क्राउन हुआ, एडवर्ड हुई था, होमेज कर रहा था, बाद में उसने बोला नहीं चीज़ें हमें चाहिए, थोड़ा सा इस तरह से कुछ चीज़ें हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो लाइन और भी है। द सीरीज, इसमें लिखा हुआ है the series of victorious blustering English, ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं। The peace of Britain rule of the France, the France burden of the began tell the England. युद्ध हो रहा है, बर्डन हो रहा है, ये खास इंपॉर्टेंट की लाइंस नहीं है। की लाइंस मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाली इंपॉर्टेंट बनेंगी, ये वाली आप देखिए। Ultimately what the hundred years war did was to change the old code of chivalry. Shakespeare bring this out ironically in his history plays the second tetralogy from Richard second और हेनरी फाइव। एक्चुअली शेक्सपियर ने ये लिखी है लाइन इंपॉर्टेंट है, ये वाली लिख देना। और इन्होंने युद्ध के ऊपर ही लिखी है शेक्सपियर ने, इनके युद्ध जो हुए हैं रिचार्ड सेकंड और हेनरी फाइव जो इस वक्त के थे, ठीक है, उन्होंने उसके बारे में अपनी बात लिखी है प्ले के अंदर। Edward first and Edward third in the same created the modern infantry, इस ये भी उस टाइम में थे और ये मॉडर्न इन्फेंट्री इन्होंने क्रिएट की थी। तो आप राजा देख लीजिए कौन कौन से हैं, ठीक है। और एक बात और भी है कि वहां पर क्या हो रहा था, जब इंग्लैंड ने हमला कर दिया, फ्रांस कमजोर थोड़ा सा पड़ा, तो खूब लूटी हुई, खूब सामान इधर से उधर हुआ और बड़ी मतलब उथल पुथल हुई। और जब आपको मैं बता चुका हूँ फ्रांस के अंदर जब इंग्लैंड से भेजा गया था चौसर को जासूसी के लिए, तो चौसर ने ये सब देखा था कि लोग किस तरह से मतलब क्रूअल्टी दिखा रहे हैं लोगों के बीच, परेशान कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसकी जो राइटिंग में ये सब चीज़ें थी, ठीक है। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने, ये कह रहे हैं द लूट, कह रहे हैं द मोर, जब झगड़ा वगड़ा हुआ, इंग्लैंड का पल्ला भारी हुआ, तो ये कह रहा है कि द लूटिंग एंड पिलेज, लूट मार का सामान, of France by English soldier, France में लूट हुआ by English soldier, that Chaucer must have witnessed in his French campaign may well have resulted in his sympathy for the helpless. जब उसने देखा थोड़ी सिंपैथी उनकी रही है चौसर की, अ, अ, किसके लिए, फ्रांस के लोगों के लिए जब ये हुआ। वो अलग बात है कि बाद में चीज़ें तो रहती हैं, दोनों तरफ ही प्रॉब्लम होती है।
The war which had brought prosperity to various classes in England because of the rich booty and high wages for soldiers. भाई युद्ध हो रहा है तो कुछ लोगों के लिए मौज भी हो गई, लूट का सामान लूट लूट भी जा रहा है, लूट का सामान खुद का हो रहा है और अच्छे पैसे मिलते हैं जब आप सोल्जर बनते हो। इन्होंने लिखा है booty and high wages for soldiers. Suffered a severe check for the Black Death. जो ब्लैक डेथ जो ये प्लेग फैला था 1348 से लेकर तेरह सौ उनचास के बीच, रट लीजिए ब्लैक डेथ जो प्लेग फैला था तेरह सौ उनचास, अड़तालीस से लेकर उनचास मतलब चौसर के बाद। A deadly form of highly infectious bubonic plague, बस प्लेग याद रखो, ये सब छोड़ो, बमोनिक ना रहेगा याद। Carried across Europe by black rats, जो रेट हैं, चूहे हैं, जो काले चूहे हैं, इससे पूरे यूरोप में ये फैल गया। बाद में खैर पता चला ये चूहों का रीजन था उस वक्त, तो अब, अब तो बोलेंगे ना चूहों की वजह से फैला। बिकॉज ऑफ इंसैनिटरी कंडीशन, सफाई सफाई थी नहीं, it affected town more than villages, town में ज्यादा इफेक्ट किया है। And the poor dead everywhere like flies, मतलब मक्खियों की तरह ये मर रहे हैं बेचारे गरीब लोग। Probably one third, remember that, बहुत सारी जगह से वन फोर बोला गया पर हमारे IGNOU में बोला गया वन थर्ड, ठीक है, ऑफ इंग्लैंड्स पॉपुलेशन पेरिश्ड। पेरिस का मतलब होता है पर लोग सिधार जाना, P E R I S H, perished. Dead कह सकते हो, कुछ भी वर्ड यूज कर सकते हो in the plague. Abating toward the end of तेरह सौ उनचास, the epidemic revive in third sixty one, three sixty two और तेरह सिक्सटी नाइन। मतलब जब उस भाई रुकने के बाद जब ये खत्म हो गया अबेटिंग, ठीक है, उनचास में थोड़ा खत्म हुआ, पर ये दोबारा से एक बार फिर हुई तेरह सौ इकसठ में, बासठ में, उनहत्तर में, उसके बाद ये फिर एक बार आई। तो ये आप सन याद रखिए, जब आप लिखेंगे एग्जाम में तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। Continue to break out sporadically until the late seventeenth century when medical science improved and the black rat was driven out by the brown rat which did not carry the disease. चीजें बढ़ी तेरह सौ इकसठ, बासठ, ठीक है, इकसठ, बासठ, सिक्सटी नाइन, इन सब में चलते चलते जब हम आगे चले गए तो साइंस ने आगे, मतलब आगे बढ़ी साइंस, तो वहाँ पर पता चला कि भाई जो ब्लैक है इनको हटाओ और ब्राउन चूहों ने इनकी जगह ले ली, ठीक है, ये आपको इंपॉर्टेंट है। उसके बाद the high mortality at once increase the demand for labor on the farm and weakened the obligations of feudal tenure. देखिए क्या होता है कि जब लोग इतने मर रहे हैं तो अचानक से फिर डिमांड बढ़ गई पुअर्स मतलब लेबर की, ठीक है। तो ये इन्होंने ये बताया है कि भाई जो फेडरल टेन्योर है उसमें थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है ना भाई, आपके पास कोई नौकर चाकर तो है नहीं, आप बन रहे हो हीरो तो काम कौन करेगा। This situation found a parallel among the clergy. जो इसमें जो क्लर्जी वर्क था, मतलब पादरी था, जो, जो चर्च वगैरह में रहते थे, तो ये भी सब उनके साथ भी चीज़ें प्रॉब्लम तो हो ही रही थी। Many living ecclesiastical post fell vacant. जो ये पोस्ट होती थी ये भी थोड़ा सा काम की पोस्ट होती थी, ये वर्ड थोड़ा सा याद कर लेना, पर इसको पोस्ट याद रख लेना क्योंकि ये वर्ड याद रहने वाला नहीं है एग्जाम में। अभी तो बहुत बोलो कर लेंगे याद, उस समय फंसोगे। Vacant and the clergy often supported the labourers demand for high wages. जो क्लर्जी लोग हैं ये थोड़ा सा जब लेबर थी तो वो डिमांड कर रही थी हाई वेजेस की, तो इसने बोला इन्होंने पादरी वर्क ने कि नहीं दे दो, जब ये मांग रहे हैं तो क्या है, परेशान भी तो ये हुए हैं बहुत। प्लेग फैल रहा था फिर भी एडवर्ड थर्ड ने अपने कुछ, अपने कुछ ऑर्डर पास किए जो कि कहते हैं बहुत ज़्यादा मतलब, अ, जो कहते हैं ना कि जो रेजिंग हो रहा था, ब्लैक डेथ वाज रेजिंग, प्रकोप बढ़ रहा था, फिर भी इसे प्रकोप बोलते हैं, इसका हिंदी होती है प्रकोप, है ना। फिर भी उसने कुछ ऑर्डर पास किए जो कि कहते हैं बहुत वीरतापूर्वक है, नहीं तो इस, इस वक्त तो कोई भी कुछ बोलेगा नहीं। It was thus a time of political unrest. भाई पॉलिटिकल रेस्ट जो था वो अनरेस्ट में कन्वर्ट हो गया। एंड अनसर्टेनिटी, जब लोग मर रहे हैं तो उसमें क्या होगा, सब कुछ तो उल्टा सीधा ही हो रहा है। जैसे अभी हमारे, अभी आपको पता ही है लॉकडाउन लगा था तो कितने हालात कैसे हो गए थे, तो आप समझ सकते हो, ठीक है। We must not forget that two kings Edward third और रिचार्ड सेकेंड, ये आप है ना इसको ना थोड़ा लिख लेना कहीं पे, एडवर्ड थर्ड रिचार्ड सेकेंड, ये बहुत काम आएगा आपको नंबर देने में। Were deposed and murdered in the fourteenth century. चौदह सौ में आके ये बेचारे इनकी डेथ हो गई क्योंकि इनका मर्डर हो गया, मतलब मर्डर ही हो गया, डेथ क्या हुई। द पीजेंट रिवोल्ट और तेरह सौ इक्यासी के अंदर, अभी देख रहे हो पीजेंट वाले जो किसानों का विद्रोह हो गया, has to be seen in the background के इस बैकग्राउंड में एक ये भी चल रहा है कि यहाँ विद्रोह भी चल रहा है। But first let us have some idea for condition of the poor in England. थोड़ा सा आइडिया देख लेते हैं पूरी कंडीशन क्या है गरीबों की। इन तेरह सौ इक्यासी, यहाँ के पुअर इन इंग्लैंड, इन तेरह सौ इक्यासी, तेरह सौ इक्यासी, तेरह सौ इक्यासी रिवोल्ट हो रहा है, पुअर कंडीशन हो रहा है। क्यों? तेरह सौ इक्यासी में more than half the people did not possess the privilege that had been guaranteed to every free man by the Magna Carta बारह सौ पंद्रह in the reign of King John. बहुत से लोग मतलब समझ लो फ्री नहीं, नहीं गारंटी नहीं है फ्री होने की, क्योंकि एक मैग्ना कार्टा पास किया गया फ्री मैन वाला, जो फ्री नहीं हो रहे, मैग्ना कार्टा जो कि किंग जॉन ने पास किया होगा। ये बाकी चीज़ें इतनी खास नहीं है। काम क्या की है, काम की क्या है। In theory the labourers had an elected representative the reeve.
Supposedly to counterbalance the stewards और bailiffs, but as the wealth of the town often drew away and absentee landlords, the reeve as substitute became a feared enemy of the people as the portrait of the Chaucer and Langland. ठीक है, तो यहाँ पर जो गरीब लोग हैं उनका जो कहते हैं उनका रिप्रेजेंटेटिव जो कहलाए वो द रीव कहलाए, और वो फिर बैलेंस कर रहे थे स्टीवर्ड और बेलफिल के बारे में। इसको भी याद तो नहीं रख पाओगे, बस आप बोलोगे बैलेंस कर रहे थे जो हाई क्लास के लोगों के बीच और अपने बीच। But as the wealth of the town often drew away an absentee landlord, भाई दौलत भी दूर जा रही थी, लैंडलॉर्ड्स भी दूर हो रहे थे। The reeve as substitute become a feared enemy of the people as in the portrait of Chaucer and Langland. उनके टाइम पे जो लैंगलैंड भी थे, चौसर ने जो लिखा था उसके टाइम पर लैंगलैंड भी थे, तो उन्होंने बताया था कि भाई तो जो एनिमी हो रहे थे नॉर्मल लोगों के दुश्मन टाइप से हो रहे थे। The poor had to pay fine for marriage और sending a son to school. जो गरीब थे लोगों को उनको फाइन देना पड़ता था शादी करने पे और अपने बच्चों को स्कूल भेजने पे। And in the inhuman heriot और मॉर्चरी टैक्स, और बिल्कुल ही जो कहते हैं ना कि इनह्यूमन हो गया था कि इनको हैरियट और मॉर्चरी टैक्स भी देना पड़ता था। हैरियट और मॉर्चरी टैक्स होता था कि भाई अपने जो लॉर्ड है मतलब भगवान को हम दे रहे हैं, कभी हम किसी की डेथ हो जाए या शादी कर रहे हैं, जला रहे हैं, मतलब इस टाइप से कुछ इस तरह से बड़ा मतलब ऐसे बोलते हैं ह्यूमन है कि मरने पर भी टैक्स देना पड़ रहा है, हद हो गई यार, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है exactly the death bed was responsible for the much resentment, तो ये थोड़ा सा बकवास था। The immediate provocation for the revolt was the poll tax and head tax. जो पोल टैक्स था और हेड टैक्स से रिवोल्ट को बढ़ावा मिला, ठीक है। The financially burden of the war force the government to ask parliament to allow heavy taxes. तो जब भाई युद्ध हो रहा है तो उन्होंने पार्लियामेंट को, नेता को बोला भाई टैक्स ज़्यादा दो। But since such taxes usually affected the properties classes, क्या बोलते हैं, propertised classes which demand, dominated parliament. मतलब जब टैक्स बढ़ाने की बात आई तो ये जो प्रोपराइट क्लासेस थे इन पे इफेक्ट पड़ा, तो इन्होंने फिर पार्लियामेंट में प्रेशर बनाया। तो अब 1380 के अंदर क्या हुआ, tax were levied on the even the poorest. भाई जो गरीब लोग थे उन पे भी लग गए। अब क्या करोगे आप, पैसा तो चाहिए ना युद्ध लड़ने के लिए। The sudden outbreak of rebellion under the leaders of, of Wat Tyler, जो वॉट टाइलर है इसमें अब रिवोल्ट हो गया क्या, अब नहीं सहा जा रहा, अब तो कुछ ज़्यादा ही आता है, मतलब हद हो गया आता है बोलते हैं के अंदर। Resulted in the peasants accustomed to levies for French campaign attacking London. फिर इन्हें मौका मिल गया कि यहाँ तो रिवोल्ट हो गया तो फ्रेंच घुस गए अंदर। London destroy property and putting the archbishops of Canterbury to death. जो कैंटरबरी के जो आर्क बिशप है उन्हें डेथ, मतलब उनकी डेथ कर दी, मतलब मर्डर कर दिया। The uprising collapsed equally suddenly, partially because of the shrewdness and courage of King Richard Second who promptly went back on his promises as soon as the rebel had dispersed. ठीक है, मतलब होता है ना रिबेल हो गया, उन्होंने बोला कि नहीं हम, रिचार्ड सेकंड ने बोला नहीं हम करेंगे कुछ ना कुछ, तो इस तरह से उन्होंने बताया, करेज था उनका थोड़ा सा ये, promise soon as the rebels has dispersed. Although the movement failed, भाई उन्होंने हंगामा किया पर मूवमेंट फेल हो गई। It was the first time that the poor peasant had fought for his basic right of freedom. There were very little looting in the revolt. ज़्यादा रिवोल्ट में ज़्यादा लूट वूट तो हुई नहीं, लेकिन ये पहली बार लड़े, ये बड़ी बात अपनी बात के लिए। Despite of the brief reference to it in the Nun Priest Tale, Nun Priest Tale की जो स्टोरी बताई है चौसर ने, कहीं ना कहीं इसमें हल्का सा ये आपको थोड़ा सा एक महक मिलेगी इस चीज़ की, एक थोड़ी सी आइडिया लगेगा कि ये कहीं ना कहीं इस चीज़ से इंस्पायर्ड भी था। Chaucer concern himself with the suffering on of individual poor man and not the poor in bulk. Chaucer भी कंसर्न था हिमसेल्फ खुद भी पुअर लोगों के लिए, है ना, इस पर पढ़ ही लेंगे। For the portrayal of rural, ये, ये इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। Langland, we have to go to Langland ने भी कुछ चीज़ें लिखी थी जो राइटर थे, इसके बारे में पढ़ लोगे। अब आगे क्या हो रहा है, ठीक है आगे चलते हैं। What was the situation in the town, town की सिचुएशन क्या थी? Apart from London all English town, भाई लंदन के अलावा क्या था, town were smaller than those of industrialised Flanders and northern Italy, थोड़े से थोड़ा सा स्मॉलर थे। A medium size English town would have only तीन से चार हज़ार लोग उसमें रहते थे। And town and country flowed into one another, एक दूसरे में घुसे हुए थे और दरवाज़ा बाहर की तरफ खुलता था, आराम से चीज़ें चल रही थी। तो अभी मर्चेंट वगैरह के पढ़ लेने को खास इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद ये चीज़ है भाई, while working at the custom house and living over the tower, Chaucer came to know the love this colourful London life. उसके बाद लंदन लाइफ के बारे में भी देखा। He would have notice churches as well as the taverns around him. We may note in the passing the pilgrimage, कहीं ना कहीं एक इसी के ऊपर बात थी कि यहाँ पे रहे थे तो इन्होंने थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ों को देखा था, तो इनका थोड़ा सा इंटरेस्ट बना, लोगों को समझा। इन्होंने फिर लिखा भी कैटरी जो कैंटरबरी कैथेड्रल है, in the Canterbury Tale began the जो टैबार्ड इन, ये याद रख लीजिएगा, टैबार्ड इन में वहाँ से इन्होंने शुरू किया। London was a busy town, चालीस हज़ार पीपल सर्टेन वहाँ पे थे। तो ये थोड़ा सा चीज़ें देखिए तो आप इसको देख लीजिएगा, खास इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है और इसको आपको याद रहे तो आप इस लाइन को लिख सकते हैं। जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है ये इतना ही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपने देखा होगा, आप इसको पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें याद रहेंगी। ठीक है, अगर कोई आपको शॉर्ट नोट भी देगा तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, मैंने पूरी थ्योरी बता दी आपको। Thank you very much, bye bye, take care, आज के लिए इतना ही।